Friends, welcome back to my channel. मैं हूं श्रद्धा एक नए वीडियो के साथ। तो आज मैं एक साड़ी रीयूज़ का नया वीडियो लेके आई हूँ। साड़ी रीयूज़ के बहुत सारे मेरे चैनल पे वीडियो हैं, बट ये आज प्रैक्टिकल वीडियो होने वाला है जिसमें मैं अपनी खुद की साड़ी का रीयूज़ आपको दिखाऊंगी कि मैंने किस तरह अपनी खुद की साड़ी से एक साड़ी से एक ड्रेस बनवाया है। तो यहाँ पर इस बार प्रैक्टिकल वीडियो होने वाला है, वो पिक्चर रिकमेंडेशन वाला नहीं रहेगा कि जिसमें मैं आपको एक साड़ी की पिक्चर दिखाती हूँ फिर एक ड्रेस की पिक्चर दिखाती हूँ कि आप इस तरह की साड़ी से इस तरह का ड्रेस बनवा सकते हैं। इस बार होने वाला है प्रैक्टिकल वीडियो। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए, इंट्रो को ज़्यादा बड़ा ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले साड़ी की बात करेंगे। यह है मेरी एक सिंपल सी प्लेन रॉयल ब्लू कलर की साड़ी, जिसकी मेरे पास और कोई फ़ोटो नहीं है। <laughs> ये एक फ़ोटो, यही एक दो फ़ोटो है, वो भी मैं जब मैं इसकी लेस निकालने जा रही थी तो मैंने रैंडम ऐसे क्लिक कर ली थी, क्योंकि मैंने इस साड़ी को सिर्फ़ और सिर्फ एक बार पहना है, जिसके मेरे पास इसकी और फ़ोटोज़ नहीं हैं। तो थोड़ी सी साड़ी की स्टोरी हो जाए।
तो ये एक रॉयल ब्लू कलर की साड़ी है। मेरे पास अच्छी सी पिक नहीं थी जिसमें आपको प्रॉपरली दिख जाए, तो मैंने ऐसे लगा दी है, जिसमें बॉर्डर लगा हुआ है गोल्डन कलर का। तो इस तरह की साड़ियाँ बहुत ही ऐसे ज़्यादा महंगी नहीं मिलती, छः सौ पाँच सौ की रेंज में मिल जाती हैं आपको। तो वैसी ही साड़ी है। इस तरह की कई साड़ी मेरे पास रखी हुई हैं, तो इसलिए मैंने सोचा इसका ड्रेस बनवाते हैं।
साड़ी में इस तरह की लेस लगी थी गोल्डन कलर की, जिसे मैंने निकाल दिया है और उसके बाद फिर मैंने उससे बनवाया है एक kurta set. तो दिखाती हूँ आप लोगों को। और ये kurta set बने पूरे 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 एक साल हो गए, बट मैं इसके लिए एक बहुत अच्छा सा दुपट्टा ढूंढ रही थी कुछ कॉन्ट्रास्ट में, जिससे ये पूरा प्लेन सूट एक अच्छा लुक दे, बट मुझे दुपट्टा नहीं मिला। तो आखिरकार मैं फिर हार मान के मैं ऐसे ही शेयर कर दे रही हूँ बिना मनपसंद दुपट्टे के। तो ये है वो कुर्ता जिसमें मैंने बाद में गोटा पट्टी लगाया है खुद से। वैसे मैंने kurta set सिलवाया है, बट बाद में मैंने थोड़ा बहुत इसमें काम खुद से किया है। तो ये बॉर्डर पे साइड वाले में यहाँ पे लेस लगाई है, दोनों साइड, आगे पीछे दोनों। और नेक पे क्योंकि बड़ा सुना सुना लग रहा था तो नेक पे लगाई है। और पीछे ये टेशल बनाए हैं मैंने खुद से, थोड़े टेढ़े मेढ़े बने हुए हैं क्योंकि पहली बार मैंने ट्राई किया था तो बहुत अच्छे नहीं बने हैं, फैब्रिक टेशल। और ये है इसका पैंट, जो आगे फ्रंट बेल्ट वाला है, पीछे इलास्टिक वाला है। और मैंने लाइनिंग इस ड्रेस में मैंने लाइनिंग इस ड्रेस में बहुत ही अच्छी लगवाई है। जब भी आप साड़ी से ड्रेस बनवाएं तो आपको लाइनिंग उसमें बहुत अच्छी लगवानी है, अदरवाइज़ इसकी लाइफ इतनी नहीं रहेगी, क्योंकि साड़ी के फैब्रिक ड्रेस के अकॉर्डिंग इतने नहीं अच्छे होते, इतना नहीं चलता पैंट। और ये है इसका फाइनल लुक। ये इस तरह का kurta set बना है। नेक पे मैंने थोड़ी बहुत डिटेलिंग, जो नेक पे मैंने लेस वगैरह खुद से लगाई है। और इसे मैंने एक वाइट दुपट्टे के साथ वाइट दुपट्टे के साथ स्टाइल किया है, क्योंकि जैसा दुपट्टा मैं चाह रही थी वैसा नहीं मिला। आप इस वीडियो में देख सकते हैं, मैंने एक दुपट्टा मीशो से मंगवाया भी था कंट्रास्ट में, बट उसके जो प्रिंट थे दुपट्टे के, वो मैं जितना लाउड चाह रही थी उतने लाउड नहीं थे, उतने शार्प नहीं थे, बहुत ही मैचिंग मैचिंग हुआ जा रहा था, मज़ा नहीं आ रहा था। तो वो दुपट्टा ना रख के फिर मैंने वाइट दुपट्टे के साथ ही स्टाइल कर लिया और आप लोगों के साथ वाइट दुपट्टे के साथ ही शेयर कर दिया। बाकी मैं इसके लिए अच्छा दुपट्टा कॉन्ट्रास्ट में चाह रही थी, जॉर्जेट में, प्रिंटेड में, कुछ ऐसा कलर जो इसके साथ बहुत अच्छा लगे, बट वैसा दुपट्टा मुझे मिला नहीं। तो ये है मेरा kurta set, आपको कैसा लगा, साड़ी का सही यूज़ हुआ है कि नहीं हुआ है, ये आप मुझे कमेंट करके बताएं। अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएं। और साड़ी से बना हुआ है तो ऐसे कहीं भी पहन कहीं भी पहन के आने जाने लायक है या नहीं है, ये भी आप मुझे कमेंट करके बताएं। मेरे हिसाब से तो है, साड़ी का सही यूज़ हुआ है, बट आपको कैसा लगा प्रैक्टिकली ये भी आप ये मुझे आप कमेंट करके बता सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपके पास कोई भी प्लेन साड़ी हो तो आप इस तरह का उससे सूट बनवा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, अगर ऐसा रिकमेंडेशन आपको अच्छा लगा हो तो आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और अपनी ऐसी प्लेन साड़ी को इस तरह आप यूज़ कर सकते हैं। आप बॉटम किसी भी तरह बनवा सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का छोटा सा वीडियो जिसमें मैंने आप लोगों के साथ एक साड़ी का बना शूट शेयर किया। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ, कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए एक्सप्लोर के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, keep smiling, see you soon.